तो हाय गाइस, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सभी लोग? सभी को नमस्कार और ढेर सारा प्यार। मैं आपका बड़ा भाई Nikhil Dhabhai हाजिर हूं आपके सामने लेकर के एक छोटा सा सेशन। और आज का जो टॉपिक है वो आप पढ़ ही सकते हैं, ELECTROMAGNETIC WAVES के बारे में हम पढ़ेंगे। और इसके जो सब टॉपिक्स हम देखने वाले हैं आज के सेशन में वो है displacement current, Maxwell equation, electromagnetic wave और ELECTROMAGNETIC SPECTRUM। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले Displacement Current से। तो भैया <clears throat> Displacement Current की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहली जो चीज हमको सुनाई देती है वो क्या, मतलब जो हमारा ध्यान खींचती है वो है करंट। करंट से मतलब है भाई चार्ज फ्लो हो रहा होगा, ऐसा हमें लगता है, और उसी का जो रेट ऑफ फ्लो है उसे हम करंट कहते हैं। क्या असल में यहाँ पर भी कोई चार्ज का फ्लो हो रहा है और उसी के रेट ऑफ फ्लो को निकाला जा रहा है? तो ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं है। Displacement Current की जब बात होती है तो वहां पर असल में कोई चार्ज का फ्लो नहीं है। मतलब जो कंडक्शन करंट हम पढ़ते हैं, जिस करंट से हम वाकिफ हैं, वो करंट से बिल्कुल ही अलग चीज है। हालांकि इसको करंट का नाम देना, वो क्यों नाम दिया गया वो भी हम देखेंगे। और उसी चीज को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। और इस एग्जाम्पल में आपको क्या दिख रहा है कि एक वायर है, ठीक है, क्लोज सर्किट है ये, इसमें जो है एक कैपेसिटर हमने जोड़ा हुआ है। कैपेसिटर जो है उस कैपेसिटर की हाल फिलहाल आप कह सकते हैं कि चार्जिंग हो रही है, ये पॉजिटिव प्लेट ये नेगेटिव प्लेट, तो जितना करंट इधर से जा रहा है उतना ही करंट इधर से जाएगा। हालांकि कुछ बच्चों को ये सवाल उठता है कि सर जी कैपेसिटर जो है वो तो बीच में से सर्किट को ब्रेक कर रहा है, क्योंकि ये वाला हिस्सा इस वाले से जुड़ा हुआ नहीं है, तो करंट कैसे फ्लो कर रहा है, क्योंकि ओपन सर्किट में तो करंट फ्लो ही नहीं करता ना सर जी, तो यहाँ पे क्यों कर रहा है, थोड़ा सा ये समझा दो। हालांकि यहाँ इस चैप्टर में इस चीज का कोई लेना देना नहीं है, ये बात कैपेसिटर में ही आप लोगों को क्लियर हो जानी चाहिए, और मैं मानता हूँ क्लियर होगी भी, लेकिन फिर भी एक बार को मैं समझा देता हूँ, शायद कुछ बच्चे नए जुड़े हों उनके लिए। तो हमारा सवाल क्या था? सवाल ये था, मतलब आपका सवाल कुछ बच्चों के मन में उठ रहा होगा कि सर जी कैपेसिटर ने तो सर्किट ब्रेक कर रखा है, फिर क्यों करंट फ्लो कर रहा है? तो मैं उनसे एक सवाल पूछता हूँ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का। बोले सर जी भूल गए। मैंने कहा यार इतना टफ नहीं, बहुत ही आसान है। बोले कि है ना, मैंने क्या कहा यहाँ पर, मैंने कहा कि यहाँ दो कंडक्टर्स हैं, सेम शेप सेम साइज, इसके ऊपर चार्ज है Q, इसके ऊपर चार्ज है जीरो, यहाँ पर एक वायर से हमने इसको जोड़ा, ऑब्वियसली यहाँ पे चार्ज होने की वजह से इसका हाई पोटेंशियल है और इसका लो पोटेंशियल है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि स्विच को क्लोज करते ही क्या होगा, तो हर बच्चा एकदम खटाक से जवाब देगा कि सर जी का चार्ज जो है वो यहां से यहां फ्लो होता रहे हो, होगा, और क्योंकि आइडेंटिकल शेप साइज के हैं तो इस पे Q by two आ जाएगा फाइनली, और इस पे भी Q by two आ जाएगा। मतलब ये हाई पोटेंशियल पे था, ये वाला लो पोटेंशियल पे था, तो चार्ज यहां से इधर आने लगा, इससे इसका पोटेंशियल जो है वो कम होने लगा और इसका पोटेंशियल बढ़ने लगा, और जैसे ही दोनों के पोटेंशियल सेम हो गए वैसे ही चार्ज का फ्लो होना बंद हो गया।
तुम बोलोगे इसका ओपन सर्किट क्लोज सर्किट से क्या लेना देना है, चार्ज फ्लो हुआ ना? बोले हाँ सर। अच्छा तुम पूछोगे सर टाइम कितना लगा चार्ज को फ्लो होने में, तो वो तो एकदम सेकंड्स में हो जाएगा, मतलब सेकंड से भी कम में। <clears throat> अगर रेजिस्टेंस नहीं है तो, रेजिस्टेंस है तो फिर टाइम लगेगा, जितनी ज्यादा रेजिस्टेंस उतना ही टाइम लगेगा, है ना। अच्छा जी, लेकिन चार्ज फ्लो हुआ, चार्ज फ्लो हुआ मतलब करंट फ्लो हुआ, तो फ्लो ऑफ चार्ज। क्या यहाँ पे आपको क्लोज्ड सर्किट दिख रहा है? तो यहाँ जब आप देखोगे तो आपको बिल्कुल आसानी से पता लग जाता है कि ये एक क्लोज्ड सर्किट तो नहीं है, मतलब एक वायर ऐसा जाता हुआ तो नहीं दिख रहा है, तो ये ओपन सर्किट ही, फिर भी करंट फ्लो हुआ। क्यों? Just to make, just to make the potential same या पोटेंशियल डिफरेंस तो जीरो करने के लिए करंट का फ्लो हुआ। सेम कहानी आप कह सकते हो कि जब हम कैपेसिटर को बैटरी से जोड़ते हैं तो बैटरी का जो पॉजिटिव पोटेंशियल है वो, वो प्लेट जिस कैपेसिटर की प्लेट से जुड़ी है, जब तक कि ये जितना पॉजिटिव पोटेंशियल है ये भी उतना ही पॉजिटिव पोटेंशियल नहीं हो जाता, तब तक क्या होगा, चार्ज फ्लो होता रहेगा पोटेंशियल को इक्वेट करने के लिए। और ये जितना नेगेटिव पोटेंशियल है ये उतना ही नेगेटिव पोटेंशियल नहीं हो जाता, तब तक क्या होता रहेगा, चार्ज फ्लो होता रहेगा इस पोटेंशियल को इक्वेट करने के लिए। मतलब फाइनली यहां जो पोटेंशियल डिफरेंस था वही पोटेंशियल डिफरेंस आपको इधर देखने को मिल जाए। आई बात समझ में? और इधर से हम कह सकते हैं कि हाँ भाई चार्ज का फ्लो होगा। ठीक है साहब। तो अब घूम फिर के जो हमारी स्टडी है वो वापस से आ जाती है Displacement Current पे, और इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए मैंने आपसे कहा कि इधर एक पॉइंट मैंने कंसिडर किया P। आपने बोला ठीक है सर, ये P point मैंने कंसिडर। इस P point से पास होता हुआ हमने एक लूप, मैंने कहा क्या इस P point पे कुछ मैग्नेटिक फील्ड होगा? तुम बोलोगे ऑब्वियसली बात होगा सर, वो मैग्नेटिक फील्ड करंट ऐसा जा रहा है तो ऐसा बाहर आता हुआ दिखेगा, इस तरफ मैग्नेटिक फील्ड ऐसा अंदर जाता हुआ दिखेगा। कुल मिला के मैग्नेटिक फील्ड की ऐसे लूप्स बन रहे होंगे मैग्नेटिक फील्ड के due to this current, right hand thumb. बिल्कुल सही बात है। अच्छा, यहाँ जो मैग्नेटिक फील्ड है वो किसकी वजह से होगा? सिर्फ इतने सेक्शन की वजह से कि पूरे वायर की वजह से? ऑब्वियसली पूरे वायर की वजह से ही वो मैग्नेटिक फील्ड होगा। इसमें कुछ और भी है तो वो अभी आगे समझ में आ जाएगा अपने। ठीक है साहब। तो हमने क्या किया ना, एक सरफेस ली, ठीक है, कौन सी सरफेस ली? ये वाली सरफेस। इस लूप से एसोसिएटेड एक सरफेस, क्या इस सरफेस से करंट पास कर रहा है? साफ साफ दिख रहा है, हाँ, यहां से करंट अंदर जा रहा है, यहां से करंट बाहर निकल रहा है। तो इस सरफेस का मैं नाम दे देता हूं सरफेस वन। और इस सरफेस वन के अनुसार अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया एम्पियर सर्किटल लॉ आपको क्या कह रहा है, तो आप बड़े ही आसानी से ये बात समझ सकते हो। Integration of B dot D L is mu naught sigma I in, sigma I in है आपका आई, ये आ गई आपकी पहली इक्वेशन।
उम्मीद करता हूं इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अब ध्यान से सुनना वापस से एक और चीज, क्योंकि वो मैग्नेटिक फील्ड का लाइन इंटीग्रल नॉन जीरो आना ही चाहिए था और वो आ रहा है, और ये बात एकदम सही है। अब मैंने कहा इसी लूप से मैं एक ऐसी सरफेस अटैच्ड देखूं तो, बोले सर ये समझ नहीं आया। मैंने कहा एक रिंग लो, बोला ठीक है सर ले ली। रिंग में ऐसा नीचे एक ऐसा पॉलिथिन लगा दो ऐसी, पहली वाली पॉलिथिन अपनी कैसी थी, ऐसी एस वन सरफेस, ये एस टू सरफेस हो गई, मतलब इस थैले में कुछ भर सकते हो आप, ऐसा ये थैला इसको ऐसा टेढ़ा करके रख दिया है ना। तो अब बताओ ये जो सेकंड सरफेस है, क्या इस सेकंड सरफेस से आपको करंट पास करते हुए दिख रहा है क्या? इस लूप से, इस वाले लूप से, इस सर्कुलर लूप से एसोसिएटेड मैंने ये सेकंड सरफेस ली, ग्रीन वाली। तो यहां अगर मैं आपसे पूछता हूं बी डॉट डी एल, तो आप बोलोगे mu naught and current passing through it is zero. इस ग्रीन वाली सरफेस से तो कोई करंट पास ही नहीं हो रहा। अब सिंपल सी बात है यार, यहां पे जो है कुछ ना कुछ तो घपला हो गया है, कुछ ना कुछ तो घपला हो गया, क्योंकि ये जीरो नहीं आना चाहिए था। इस जीरो की जगह कौन आना चाहिए था? इस जीरो की जगह आना चाहिए था ये आई, लेकिन इस सरफेस से कोई करंट पास नहीं कर रहा। लेकिन ध्यान से सुनना, इस सरफेस से क्या कोई करंट पास करता दिख रहा? नहीं। तुम बोलोगे सर जा तो रहा है करंट, अरे भाई यहां कोई करंट नहीं है, कैपेसिटर में खाली जगह पड़ी है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए क्या इलेक्ट्रिक फील्ड है यहां पर, तो आप कहेंगे जी हाँ बिल्कुल इलेक्ट्रिक फील्ड तो है सर जी, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाता हुआ है क्या? बोले हाँ। अच्छा, तो इस सरफेस से कितना फ्लक्स पास कर रहा है, करंट को भूल जाओ अभी, कितना फ्लक्स पास कर रहा है। तो आप बोलोगे अगर सर इसका कैपेसिटर का प्लेट एरिया अगर ए है, जितना फ्लक्स इस प्लेट से निकल रहा है, जितना फ्लक्स इस प्लेट पे गिर रहा है, उतना ही फ्लक्स इस ग्रीन सरफेस से पास कर रहा होगा। मैंने कहा सीधे सीधे बोलो ना, बोले सर सीधा सीधी बात यह है कि इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू एरिया, इतना फ्लक्स जो है वो इस ग्रीन सरफेस से या सेकेंड सरफेस से पास कर रहा है। अच्छा, क्या पता इस फ्लक्स की कुछ वैल्यू, मतलब इस फ्लक्स को कुछ ऐसा कुछ किया जाए इसके साथ जिससे हमको यहां पर जीरो की जगह ये आई वाली वैल्यू मिल जाए। देखते हैं ऐसा कुछ किया जा सकता है कि नहीं। कुल मिला के मुझे ये समझ में आया कि यहां करंट तो पास नहीं कर रहा, कोई चार्ज तो पास नहीं कर रहा, लेकिन इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास कर रहा है। अच्छा जी, अब इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास कर रहा है तो इसी को हम थोड़ा सा और ढंग से अब समझने की कोशिश करेंगे। तो हमने कहा कि ये अपने पास जो था ये अपनी हो गई थी कैपेसिटर वाली प्लेट। देखा हाँ कैपेसिटर की ये सर्कुलर प्लेट है कि नहीं। और हम क्या कह रहे हैं कि इसका प्लेट एरिया कितना है, ए। यहां पर कुछ ऐसा इलेक्ट्रिक फील्ड भी होगा, पॉजिटिव से नहीं होगा कि नहीं होगा? बोले हाँ हाँ सर बिल्कुल होगा। और मैंने कहा यार इस पे हमने कह दिया पॉजिटिव चार्ज है, इस पे हमने कह दिया कुछ नेगेटिव चार्ज। तो मैं तो ये चाहता हूं कि करंट इस जीरो की जगह, इस जीरो की जगह ये आई आना चाहिए था। ये आई हालांकि अपना कंडक्शन करंट है तो ये किसके इक्वल होगा? तुम बोलोगे सर ये तो देखो D Q by D T. मैं कहा बिल्कुल सही। फिर मैंने कहा यार जरा बताना क्यू जो है कैपेसिटर पे जो चार्ज है उसको क्या कहा जाएगा? तुम कहोगे सर कैपेसिटर का चार्ज होगा Q equals to CV, capacitance into इसके ऊपर जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो। मैंने कहा कैपेसिटर की जो प्लेट सेपरेशन है वो मैंने कह दी कितनी, डी। कैपेसिटर की अगर प्लेट सेपरेशन डी है, इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ई है, आपको ये भली भांति पता होगा कि पोटेंशियल डिफरेंस इलेक्ट्रिक फील्ड और सेपरेशन में ये आपका रिलेशन आएगा। तो कैपेसिटेंस की वैल्यू आ गई A epsilon naught by D और इसकी वैल्यू आ गई आपके पास ई और डी। डी से डी कट गया तो ये आपके पास आ गया epsilon naught into E A. और अगर आप इस क्यू को थोड़ा सा देखेंगे तो आपके पास ये आ गया फाइव इंटू एप्सिलॉन नॉट। और अब अगर आप करंट की बात करते हैं जिसको मैं D Q by D T कहता हूं, मेरे पास आ जाएगा phi D phi by D T. तो अब हम यहां से कह सकते हैं एक बात, बात क्या है कि वो जो सेकंड सरफेस थी उस सेकंड सरफेस से करंट तो पास नहीं कर रहा है, कोई चार्ज का फ्लो नहीं हो रहा है, लेकिन इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास कर रहा है। और उस इलेक्ट्रिक फ्लक्स को अगर आप डिफरेंशिएट करते हो और एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई करते हो तो वो जो वैल्यू आती है आपकी वो एग्जैक्टली I के इक्वल आती है। तो यहां से मैक्सवेल जो थे उन्होंने एम्पियर के लॉ को क्या किया, मॉडिफाई कर दिया। पहली बात तो आपको ये समझ में आनी चाहिए कि एम्पियर सर्किटल लॉ हर जगह वैलिड नहीं है, जैसे कि इस केस में वैलिड नहीं है, यहां से जीरो रिजल्ट आ रहा है तो इसमें कुछ मॉडिफिकेशन की जरूरत है। और वो मॉडिफिकेशन क्या है, वो मॉडिफिकेशन है ये। पहली बात उन्होंने क्या कहा कि ये है अपना Displacement आईडी, जिसको हम क्या कह रहे हैं, Displacement Current. अच्छा करंट क्यों नाम दिया इसको?
यार करंट इसलिए नाम दिया इसको क्योंकि ये जो वैल्यू आ रही है वो करंट के इक्वल आ रही है, ठीक है, कोई चार्ज फ्लो नहीं हो रहा है यहाँ। सर Displacement क्यों नाम दिया? क्योंकि इस वैल्यू ने इस वाली इक्वेशन में कंडक्शन करंट की जगह ये वैल्यू, ये value epsilon naught into d phi by d t आ रही है, तो इस वैल्यू ने कंडक्शन करंट को डिस्प्लेस किया, इसलिए एक Displacement यहां लगा। और करंट क्यों, Displacement क्यों लिखा यहां? क्योंकि इसने करंट की जो वैल्यू थी उसको रिप्लेस कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया। और करंट क्यों कह रहे हैं इसको? क्योंकि इसकी वैल्यू करंट के इक्वल है। तो मैक्सवेल ने फिर क्या कहा कि भैया देखो अब हम देंगे अपना एम्पियर सर्किटल लॉ, मतलब मॉडिफाइड एम्पियर सर्किटल लॉ। तो उन्होंने कहा कि integration of B dot dl should be mu naught I C, conduction current और आईडी दोनों का एडिशन, कंडक्शन करंट और Displacement. ये उन्होंने जो है इसको किया मॉडिफाई। आई बात समझ में? तो ध्यान ये रखना, ये अपने पास जो है। तो अब इस पे एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं जो कि हो सकता है आपको थोड़ा सा टफ लगे, लेकिन वो इतना टफ भी नहीं है। तो फटाफट से हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सवाल की। तो सवाल में क्या दे रखा है, जैसा कि आपको दिख रहा है एक सर्किट है, सर्किट में कैपेसिटेंस है, वोल्टेज लगा हुआ है टू वोल्ट बैटरी और वन मेगा ओम मतलब टेन की पावर सिक्स ओम। कह रहा है हमको parallel plate capacitor with circular plates of radius, तो इसकी रेडियस कितनी है अपने पास वन मीटर। इन प्लेट्स को सर्कुलर मानना है। कैपेसिटेंस कितनी है? कैपेसिटेंस है अपने पास नैनो फेरेड, वन नैनो फेरेड मतलब टेन की पावर माइनस नाइन फेरेड, है ना। और अपने को क्या दिया गया है, मेगा ओम मतलब टेन की पावर सिक्स, टू वोल्ट की battery. Calculate the magnetic field at point P. P point पे मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करना है और पी पॉइंट जो है इस सेंटर वाले से इसकी रेडियस वन मीटर है, तो ये आपके पास आ रहा है पॉइंट फाइव मीटर, मतलब हाफ मीटर का ये चीज अपने को। कुल मिला के मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, ठीक है। तो एक बार वापस पीछे चलते हैं कि यहाँ हो क्या। तो हमें कुल मिला के ये समझना है कि अब जब भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स लिंक कर रहा है तो हमने देखा कि Displacement Current कब आ रहा है, जब फ्लक्स में चेंज आएगा। फ्लक्स में चेंज आने का मतलब क्या हुआ? फ्लक्स में चेंज आने का मतलब ये हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड में चेंज आएगा। जैसे मैग्नेटिक फील्ड में जब चेंज होता है तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करता है। तो यहां से हम समझ सकते हैं कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड में चेंज हो रहा है तो उसकी वजह से भी मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है। पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड इस वाले इक्वेशन के हिसाब से देखोगे तो यहां पर कौन आ रहा है, Displacement Current. और Displacement Current किससे मिलके बना है, epsilon naught into d phi by d t. मतलब चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड भी मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रहा है। अब ऐसा मत बोलना कि इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ इसकी वजह से, इस एक्सप्रेशन को देखकर लगता है कि वो सिर्फ इसकी वजह से, लेकिन असल में वो इसके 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 पूरे हिस्से की वजह से। इस वाले पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसमें हर हिस्सा कंट्रीब्यूट कर रहा है, Displacement Current भी, कंडक्शन करंट भी, हर चीज। आई बात समझ में? तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में चेंज होगा तो वो मैग्नेटिक फील्ड करेगा, और यही जो है हमारा बेसिक कंसेप्शन है कि मतलब बेसिक या बेस है electromagnetic wave के प्रोपगेशन का या जनरेशन का। तो हमसे कह रहा है कि भैया यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड निकाल दो। वो मैग्नेटिक फील्ड क्यों होगा इस पॉइंट पे वो भी आपको समझना चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी कर रहा है। अच्छा जी, हम क्या करेंगे इसको सॉल्व करने के सॉल्व करने का वही बहुत ही सिंपल सा जो है कंसेप्ट है। हमने क्या किया, तो हाँ, तो हमने ये जो प्लेट थी कैपेसिटर की तो कंसिडर किया, और यहां जो है एक ले लिया जो उस P पॉइंट से पास कर रहा है। अब आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स कुछ ऐसा लिंक कर रहा है यहाँ पर, ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स मैं लगाऊंगा एम्पियर का circuital law, integration of line integral of B dot dl over this loop, this is what R जिसकी वैल्यू हमको दे रखी है 0.5 metre should be equals to mu naught into I C plus I D। अब आपने को अच्छे से समझ में आ रहा है कि इस वाले लूप से कोई कंडक्शन करंट पास नहीं कर रहा है, it there is only electric flux associated with it, मतलब सिर्फ और सिर्फ जो है Displacement Current है जो अपना आ जाएगा epsilon naught into d phi by D T, जिसकी जगह मैं इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू एरिया लिख देता हूं। एरिया आपको समझना होगा, वो आ जाएगा अपना पाई स्मॉल आर स्क्वायर, ये वाला ये स्मॉल are, और इसको मैं बोल देता हूं कैपिटल, है ना। यहां पर ये मामला आता हुआ अपने को दिख रहा है, जो जो बाहर निकल सकता है वो हम बाहर निकाल लेंगे, जो कि आएगा mu naught epsilon naught pi r square. Electric field जो है इन टर्म्स ऑफ चार्ज आप लिख सकते हो, तो चार्ज ऑन दिस प्लेट अगर उसको मैं क्यू बोलता हूं, ये तो हो गया अपने पास क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट। यहां से हमको साफ साफ पता लग रहा है कि mu naught epsilon naught by epsilon naught pi r square, और ये क्या आ गया बाई डी टी। और बी जो है बी डॉट डी एल, तो आपको समझना होगा बी डॉट डी एल की वैल्यू अगर मैं लूंगा तो बी जिस डायरेक्शन में आ रहा है उसी डायरेक्शन में हम मूव कर रहे हैं, तो B dot D L, B और डी एल के बीच का एंगल कितना है जीरो। जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो खुद समझो।
लूप ऐसा है तो मैं जा भी ऐसा रहा हूं और मैग्नेटिक फील्ड भी ऐसा ही है। तो हर जगह पर बी और डीएल के बीच का एंगल कितना है, बी इस डायरेक्शन में, डीएल इस डायरेक्शन में, जीरो। ये बी डॉट डीएल आ जाएगा and due to symmetry B जो है वो बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा इंटीग्रेशन ऑफ डीएल और वो आ जाएगा आपका टू पाई स्मॉल आर। एक आर से एक आर कटा, पाई से पाई कटा, मैग्नेटिक फील्ड जो आएगा उस पी पॉइंट पे वो आ जाएगा mu naught by two, epsilon naught से एप्सिलॉन नॉट कट रहा है, एक आर बच रहा है और D Q by D T. अब मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या निकालना है, मुझे निकालना है D Q by D T. Q की इक्वेशन मुझे पता है, चार्जिंग ऑफ कैपेसिटर। भाई ये कैपेसिटर जो है वो क्या हो रहा है, चार्ज हो रहा है बैटरी से। तो D Q by D T अगर मैं यहां से निकालना चाहूंगा वो आ जाएगा सी वी कांस्टेंट का जीरो और ये आ जाएगा ई की power minus T by tau upon tau. Tau की वैल्यू आर सी, तो ये आ जाएगा we by are, जो डायरेक्ट भी आपको पता होना ही चाहिए। ये हमारे पास D Q by D T की वैल्यू आ जाएगी। हमसे जो यहाँ पर बात की गई है वो की गई है एट टी की किस पॉइंट पे, किस टाइम पे हमको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, टेन की पावर माइनस थ्री सेकेंड्स पे। तो V है अपना टू वोल्ट, रेजिस्टेंस है अपनी कितनी, टेन की पावर सिक्स ओम, ई की पावर माइनस टेन की पावर माइनस थ्री, ई की वैल्यू ये। टाउ निकाल लेते हैं भाई, टाउ कितना है, टाउ आएगा आर सी, आर कितना है टेन की पावर सिक्स, सी कितना है टेन की पावर माइनस नाइन, ये कितना हो जाएगा टेन की पावर माइनस थ्री। टाउ भी अपने पास टेन की पावर माइनस थ्री कट जाएगा, और हम जानते हैं कि ई की पावर माइनस वन जो है वो आता है पॉइंट थ्री सेवन, ये आ गया zero point three seven into two by ten की power six. This is the value of dq by dt. Now we will place this value here और बस बाकी काम खत्म। ये मैग्नेटिक फील्ड पास आ जाएगा, आर की वैल्यू आ गई फाइव, ठीक है। dq by dt जो आ गया वो अपने पास कितना आ गया भाई, पॉइंट थ्री सेवन बाय टेन की। यहां से म्यू नॉट की आप वैल्यू डालें और बी पी जो आ जाएगा वो आपको मिल जाएगा। तो बहुत ही आसान सा सवाल था। इसमें देखो मेन जो कंसेप्ट था वो था ये कि मैक्सवेल एम्पियर सर्किटल लॉ लगा के यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड हमने निकाला, आई सी जीरो था, I D की वैल्यू हमने इधर से रख दी, और dq by dt, dq by dt is what, it is the conduction current.
है ना। वो आई जो इधर पास हो रहा था उसके लिए अपने को कैपेसिटर के चार्जिंग की इक्वेशन थी, या डायरेक्ट भी आप लिख सकते हो कि आई तो आपको पता ही है आई नॉट ई की power minus T by tau करके लिखते हैं, तो इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा, है ना। तो हो सकता है कि ये सवाल थोड़ा सा आपको टफ सा लगा हो, अटपटा सा लगा हो, लेकिन आपको बात समझ में आनी चाहिए। कुल मिला के फिर जो मैक्सवेल थे ना, उन्होंने पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को इन चार इक्वेशन में यूनिफाइड कर दिया, यूनिफिकेशन कर दिया, है ना। मतलब हर चीज जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की है वो इन चारों में से ही डिराइव की जा सकती है। तो पहला तो उन्होंने दिया गॉस लॉ फॉर इलेक्ट्रिसिटी, जो गॉस लॉ था उन्होंने कहा देखो ये बात बिल्कुल ठीक है, flux passing through any close surface is Q by epsilon, sigma Q by epsilon, है ना, वो बात अंडरस्टूड है। गॉस लॉ फॉर मैग्नेटिज्म की लाइन, मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो क्लोज लूप बनाती है, इसलिए flux passing through any close surface, कौन सा flux, magnetic flux, it is zero. इस अगर कोई पूछे कि ऐसा क्यों है तो इसके दोनों आंसर आप दे सकते हो। पहला answer because magnetic field lines are close loop, दूसरा answer monopoles does not exist in nature, monopoles अकेला नॉर्थ अकेला साउथ नहीं एग्जिस्ट करता है, इस वजह से दोनों ही कारण, दोनों ही कारण हो सकते हैं, तो जीरो कहने के। तीसरा फिर फैराडे, ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है, अक्सर लोग ये पढ़ लेते हैं, ये पता होता है फैराडे ने ये लॉ, लॉ दिया कि line integral of electric field over a close loop is minus of d phi by dt, where this phi is magnetic flux, phi B is magnetic flux, rate of change of magnetic flux. मैं यहां पे आप लोगों का ध्यान खींचना चाहूंगा किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ की तरफ। किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ क्या कहता है कि over a loop the total voltage drop is what, it is zero. मतलब केवीएल आपको कहता है कुछ ये बात, क्या कहता है, E dot D L is zero, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कंजर्वेटिव है। तो आप बात को ध्यान से सुनना, कई लोग थोड़ा सा इसमें कंफ्यूज होंगे कि अरे ये क्या हो गया यहां पर, इलेक्ट्रिक फील्ड का तो line integral over a close loop वो तो जीरो आना चाहिए, जीरो नहीं है मेरे भाई। फैराडे जब भी फ्लक्स में चेंज आता है तो this is a non conservative electric field, ये नॉन कंजर्वेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड है। दोस्तों ये ध्यान रखना, electromagnetic induction में जितने भी सवाल हैं जहां पे फ्लक्स में चेंज आ रहा है तो वहां नॉन कंजर्वेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। तो कोई अगर आपसे पूछे क्या केवीएल, वैसे आईआईटी ने कभी इस तरीके से पूछा नहीं है, लेकिन अगर पूछे वो कि क्या केवीएल वैलिड है, साहब केवीएल वैलिड नहीं है। क्यों? क्योंकि केवीएल कहता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का क्लोज्ड लूप में लाइन इंटीग्रल इज जीरो और फैराडे कहते हैं it is non zero. KVL कहता है ये, फैराडे कहता है ये, तो इस वाले केस में केवीएल इज नॉट वैलिड।
फैराडे वाले इस वाले केस में KVL is not valid, ध्यान रखना। हाँ, आप कह सकते हो कि KVL is the special case of Faraday law. कौन सा case? When there is no change in flux. अगर d phi by D T zero हो गया, भाई ये वाली चीज भी आपकी क्या आ जाएगी, वो जीरो आ जाएगी। क्लियर है ये चीज, आ रही है बात समझ में? बस ये बात जो है यहां पर अपने को समझ में आ जानी चाहिए। चलिए तो अभी हम बात करते हैं ELECTROMAGNETIC WAVES के बारे में। जस्ट अ मिनट, एक बार मेरे को, तो अभी हम बात करें ELECTROMAGNETIC WAVE की, तो सबसे पहले इसके पढ़ लेते हैं सोर्स के बारे में, ठीक है। तो सोर्स क्या है ELECTROMAGNETIC WAVE का? भाई मैक्सवेल की थ्योरी ये कहती है कि जब भी आप एक एक्सेलरेटेड चार्ज लाओ, लेके आओगे, वो एक ELECTROMAGNETIC WAVE रेडिएट करेगा, ठीक है। अब प्रूफ जो है ना वो अपने सिलेबस में नहीं है, ठीक, लेकिन हमने एक चीज अभी पढ़ी है Displacement Current में, क्या कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। तो अगर एक चार्ज अगर एक्सेलरेट कर रहा है तो ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड वहां पे वेरी कर रहा होगा। मान लो एक चार्ज एसएचएम कर रहा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जो होगी वो भी फ्लक्चुएट करेगी, वेरी करेगी किसी पॉइंट पे। अब किसी पॉइंट पे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी कर रहा है तो वहां पर क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर वेरी होगा तो मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करेगा, और कैसा मैग्नेटिक फील्ड होगा, वो भी वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड होगा। फिर वो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, वो variable magnetic field electric field को प्रोड्यूस करेगा, फिर इलेक्ट्रिक फील्ड, फिर वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करेगा, फिर वो मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोड्यूस करेगा। इस तरीके से ये एक दूसरे को प्रोड्यूस करते रहेंगे और वो एनर्जी जो है वो आगे प्रोपगेट होती रहेगी। तो ये कहानी है प्रोडक्शन या सोर्स ऑफ ELECTROMAGNETIC WAVE। यहां पर आप क्या बोल रहे हो कि एक चार्ज लो जो कि किसी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट कर रहा है या एसएचएम, तो ये क्या करेगा, ये oscillating charge produces an oscillating electric field, या आप कह सकते हो variable electric field at all points in the space which produces an oscillating magnetic field. तो वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड क्या प्रोड्यूस करेगा, variable magnetic field which in which in turn is a source of oscillating electric field. फिर वो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस कर देगा और फिर वो इलेक्ट्रिक फील्ड एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर देगा, and so on. The oscillating and magnetic, uh, oscillating electric and magnetic field does regenerate each other. एक दूसरे को वो रीजनरेट करते जाएंगे और इसी तरीके से ये इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक एनर्जी आगे प्रोपगेट होती जाएगी। तो एक ELECTROMAGNETIC WAVE की जब आप बात करते हो तो उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, मैग्नेटिक फील्ड भी है, और दोनों ही क्या कर रहे हैं, वेरी कर रहे हैं। और एनर्जी की जब बात हो रही है तो जी हाँ, उसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी और मैग्नेटिकल, मैग्नेटिक एनर्जी दोनों ही टाइप की एनर्जीज भी हैं।
अब यहाँ पे पूछ रहा था frequency of electromagnetic wave naturally equals to the frequency of oscillation of charge. तो ये बात ध्यान रखनी है कि वो चार्ज जिस फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट कर रहा है उसी फ्रीक्वेंसी की ELECTROMAGNETIC WAVE जो है वहां पे जनरेट हो रही है। Energy associated with the propagative, propagating waves, तो वो वेव की जो एनर्जी आ रही है वो कहां से आ रही है? तो चार्ज को ऑसिलेट करवाने के लिए कोई सोर्स तो होगा, तो वो सोर्स की जो एनर्जी खर्च हो रही है वही एनर्जी कन्वर्ट हो रही है ELECTROMAGNETIC WAVE में, या आप कह सकते हो इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक एनर्जी में। तो the energy associated with the propagating wave comes at the expense of the energy of source, ठीक है, of the accelerated source of the accelerated charge. Accelerated charge का जो सोर्स है जो उसको एक्सेलरेट करवा रहा है उसकी एनर्जी से ही हमें ELECTROMAGNETIC WAVE की एनर्जी मिल रही है। अब एक ELECTROMAGNETIC WAVE दिखने में कैसी दिखती है इसकी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। ELECTROMAGNETIC WAVE कैसी दिखती है इसकी हम बात कर लेते हैं। तो ELECTROMAGNETIC WAVE ऐसी दिखती है, इसमें एक इलेक्ट्रिक कंपोनेंट है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है, दोनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर है। मतलब यहां पर अगर आप देखोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर कुछ ऐसा है। अब ये इससे क्या मतलब है, इसको मैं थोड़ा सा समझा देता हूं। देखो इसका मतलब यह है कि अगर एक ELECTROMAGNETIC WAVE जा रही है यहां से, इस पॉइंट पे अगर जीरो इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की तरफ है, यहां से लेकर यहां तक इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर है, लेकिन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू यहां है, धीरे धीरे बढ़ रहा है फिर कम हो रहा है, फिर यहां नीचे है, मतलब इतने हिस्से में ऊपर इतने हिस्से में नीचे, ऐसा, ठीक है। और ये वेव आगे बढ़ेगी, मतलब कुछ देर बाद आपको इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ ऐसा दिखेगा, मतलब पहले यहां जीरो था फिर यहां जीरो हो जाएगा, पहले यहां मैक्सिमम था फिर यहां मैक्सिमम हो जाएगा, कुछ इस टाइप की चीज आपको दिखेगी। सेम बात आप मैग्नेटिक फील्ड के लिए कह सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड यहां जीरो और फिर उसकी वैल्यू जो है कुछ ऐसी बढ़ती जा रही है। तो ये ऐसा है कि इतने हिस्से में अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर है तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसा बाहर है, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, मतलब इस पॉइंट की अगर जैसे मैं बात करूं तो इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है बाहर और इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है ऐसा ऊपर, दोनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे और ई क्रॉस बी जो है वो सी की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। एक बात बताऊं, एक बार शायद स्टेज वन ओलंपियाड, Physics olympiad के स्टेज वन में सिर्फ ये सवाल पूछा गया था, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का यूनिट वेक्टर दिया हुआ था और आपको ये बताना था कि किस डायरेक्शन में वेव प्रोपोगेट कर रही है। तो किसी भी चीज को आप ऐसा छोटा मत समझना कि तुम्हें लगे कि अरे पता लगे यार ये चीज पूछी ही नहीं जाए, भाई इजी हो सकती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं। ओलंपियाड के स्टेज वन में जितना मुझे ध्यान आ रहा है स्टेज वन था या स्टेज, स्टेज वन ही था शायद, उसमें भी ये सवाल पूछा गया। हाँ पता नहीं और बार भी पूछा गया होगा, लेकिन एक बार का तो मुझे ध्यान है, मतलब मैं जब से पढ़ाने लगा उस टाइम पे सालों में शायद दो हज़ार तेरह हाँ 2013 की बात है शायद। चलिए आगे बढ़ते हैं। हो सकता है मैं थोड़ा गलत, मेरे को ध्यान आ रहा हो, लेकिन आया था सवाल ये। तो ये चीज आपको ध्यान रखने की, E cross B is parallel to C. और आपको क्या ध्यान रखना है, ई बी और सी ये तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं। ई अगर वाई में है तो आपको दिख रहा है बी जेड में है, और सी मतलब direction of propagation of wave, velocity of wave, जिस डायरेक्शन में वेव की वेलोसिटी होगी उसी डायरेक्शन में वेव प्रोपोगेट कर रही होगी। तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर रहेंगे, ये रिलेशन रहेगा। और यहाँ अगर आपसे ई बी और सी में रिलेशन पूछा जाए तो ये ध्यान रखना है, C is equals to E by A, है ना। तो इस तरीके से आपको, ठीक है। अब इस वेव की जो वेलोसिटी है उसको अगर मैं v बोलता हूं, वेलोसिटी ऑफ वेव, वैसे तो c से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो आप, ये भी वेलोसिटी, दोनों ही सिंबल यूज किए जा सकते हैं। लेकिन जनरली ये कौन कब की बात होती है, जनरली ये वैक्यूम के अंदर की बात हो रही है, तब हम सी यूज करते हैं इन जनरल we. तो लैम्डा वेवलेंथ है, फ्रीक्वेंसी इस वेव की, तो v is equals to lambda into frequency, k is the angular wave number which is omega by v। तो वेव प्रोपगेशन में आपने ये पढ़ी होंगी, इस टाइप की इक्वेशन आती है जहां पे E naught is the peak value, omega is angular frequency, k is angular wave number जो ओमेगा और वी से ऐसे एसोसिएटेड है, phi is the initial phase constant, t time है, x अगर वो x direction में ट्रेवल कर रही है, ये प्लस और ये माइनस क्यों आ रहा है, क्योंकि ये पॉजिटिव x direction में ट्रेवल कर रही है, तो वेव वाले कंसेप्ट तो यहाँ पे वैलिड है ही। और जैसा इलेक्ट्रिक फील्ड का फेज है वैसा ही मैग्नेटिक फील्ड का भी फेज है, मतलब जब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो मैग्नेटिक फील्ड भी जीरो, जब इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम है तो मैग्नेटिक फील्ड भी मैक्सिमम, तो दोनों का फेज भी आपको क्या दिख रहा है, एग्जैक्ट सेम दिख रहा है। ये वाला मामला और ये वाला मामला दोनों का सेम आएगा और दोनों की एनर्जी भी एग्जैक्ट इक्वल रहती है। तो अब हम यहाँ पे बात करेंगे एनर्जी की। सबसे पहले हम बात करेंगे एनर्जी डेंसिटी। तो एनर्जी डेंसिटी मतलब कितना एनर्जी स्टोर्ड है पर यूनिट वॉल्यूम। अब जहां जहां इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वहां वहां इलेक्ट्रिकल एनर्जी होगी, जहां जहां मैग्नेटिक फील्ड होगा वहां वहां मैग्नेटिक एनर्जी होगी। और हम जानते हैं कि एनर्जी डेंसिटी मतलब energy stored per unit volume, उसका फॉर्मूला होता है half epsilon naught E square, मतलब ये एनर्जी हो गई अपनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी और ये हो गई अपनी मैग्नेटिक एनर्जी। ई आप जानते हो कि ई आपके पास क्या दिया गया है, ई आपको दिया गया है ये पूरा, ये पूरी वैल्यू अगर आप रखोगे तो अगर इसका एवरेज आपको निकालना है, एवरेज मतलब हाफ एप्सिलॉन नॉट और ई स्क्वायर का एवरेज। अब अगर आप ई की वैल्यू को देखोगे तो ई की वैल्यू कुछ आपको ये मिल रही है, E naught sine omega t minus k x plus phi. E naught का स्क्वायर जो है वो तो बाहर आ जाएगा और साइन स्क्वायर की एवरेज वैल्यू होती है हाफ। ध्यान से सुनना, ई नॉट का स्क्वायर तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, और साइन स्क्वायर की एवरेज वैल्यू होती है हाफ। तो ई नॉट की जो, ई नॉट के स्क्वायर की जो एवरेज वैल्यू है वो आ रही है ई नॉट का स्क्वायर बाय टू। ये जो वैल्यू आएगी वो आएगी one by four E naught square. तो ऐसा मत सोचना इससे ये कैसे आ गया, ये एवरेज वैल्यू नहीं है, ये एवरेज वैल्यू है। तो ई के अंदर जो ई की वैल्यू है वो कुछ ये आ रही है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि साइन स्क्वायर का एवरेज जो आता है वो आता है हाफ, तो इसलिए ये आ जा रहा है इतना। और सिमिलरली ऐसे ही जब आप बात करोगे तो ये आ जाएगा one by four B naught का स्क्वायर बाय म्यू। और ये दोनों वैल्यूज आपस में इक्वल भी होती हैं। टोटल एवरेज एनर्जी डेंसिटी जो आ जाएगी वो आ जाएगी one by four epsilon naught E naught का square one by four B naught का स्क्वायर बाय म्यू नॉट। अब ये ध्यान रखना, कई बार वो साफ साफ बोलता है कि एवरेज इलेक्ट्रिकल एनर्जी बताओ या एवरेज मैग्नेटिक एनर्जी बताओ, है ना। हालांकि दोनों आपस में इक्वल है, तो ध्यान रखना average electrical energy is this और मैग्नेटिक एनर्जी इज दिस, और दोनों आपस में इक्वल भी है। अगर ये दोनों आपस में इक्वल है, मतलब इसकी जगह इन दोनों का एडिशन मैं बोल सकता हूं टू टाइम्स ऑफ दिस या टू टाइम्स ऑफ दिस, तो मैं ये भी कह सकता हूं या फिर ये भी कह सकता हूं, एक बात है। दोनों को ऐड करने पर या तो ये आ जाएगा या ये आ जाएगा, एक ही बात है ना, ऐसे कंफ्यूज। ठीक है, तो टोटल पूछता है तो ये लिखेंगे, मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिकल पूछता है तो ये मैग्नेटिक है, ये सॉरी ये इलेक्ट्रिकल है, ये मैग्नेटिक है, है ना, और दोनों इक्वल हैं ही। तो ये आपको चीज ध्यान रखनी है। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखो अब हम क्या कह रहे हैं, एक और चीज, अब डेरिवेशंस तो यहाँ देखनी नहीं है, बाकी बस ध्यान रखना है रिजल्ट। तो आपने को कह रहा है the total energy transfer to the surface in time t is, मान लो कोई एक सरफेस है के ऊपर ये ELECTROMAGNETIC WAVE गिर रही है, ये ELECTROMAGNETIC WAVE गिर रही है और ये वेव पूरी की पूरी एब्जॉर्ब हो जा रही है। तो टी टाइम में अगर इसके ऊपर टोटल एनर्जी कितनी गिरती है यू, तो magnitude of total momentum deliver to the surface, कितना मोमेंटम डिलीवर होगा, you bye सी जो है मोमेंटम यहां पर डिलीवर होगा। ये फॉर्मूला आप सीधे सीधे अभी के लिए याद रख ले, बाकी इसको डिराइव भी कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात है इसमें है नहीं। अच्छा, यू को किस तरीके से डिफाइन किया जाएगा, अगर इंटेंसिटी हमें आई दे रखी है, इंटेंसिटी का मतलब energy per unit area per unit volume, ये एरिया अगर मुझे ए दे रखा है, तो आई ए इंटू टी, ये मेरे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा total U value, I A by I A into T by C, ऐसा करके आप मोमेंटम यहां से निकाल, है ना, इतना मोमेंटम इसको यहां पर ट्रांसफर होगा, ये आप यहां से बोल सकते हैं। तो एक सवाल इस पे भी हम कर लेते हैं। देखो ये सब है ना रेडिएशन प्रेशर और ये सब आपको शिवेंदु सर ने पढ़ा रखा है, मॉडर्न Physics जब उन्होंने पढ़ाई थी उस, उन्होंने एक अच्छे से निकाल बता रखा है कि भाई रेडिएशन प्रेशर किस तरीके से क्या फोर्स लगता है, ये मोमेंटम किस तरीके से निकलेगा। तो यहाँ मैं डिराइव नहीं करा रहा हूँ, यहाँ पे मैं बस सीधे फॉर्मूला लिखा दे रहा हूँ। हाँ जी, तो ये सवाल हम देखते हैं। तो इस सवाल में देखो क्या दिया गया है। सवाल में बोला गया अपने को light energy with an energy flux of 18 watt per centimetre square, मतलब ये एक तरीके से इंटेंसिटी हमें दे रखी है, इतना जूल्स पर सेकंड और सेंटीमीटर स्क्वायर, इतनी इंटेंसिटी एक प्लेट पे गिर रही है जो कि नॉन रिफ्लेक्टिंग है, और उसका एरिया जो है वो हमें दिया गया है कितना, 20 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो सेंटीमीटर में मैं इसको कन्वर्ट नहीं करूंगा क्योंकि ये पर सेंटीमीटर स्क्वायर में ही हमें गिवन है। कितनी एनर्जी टोटल इस पे गिर चुकी होगी, तो अगर आप यू निकालोगे तो वो आ जाएगा अपने पास I A into T, T time में इतनी एनर्जी इस पे गिर चुकी होगी। साहब, तो कितना मोमेंटम ट्रांसफर हुआ होगा इसको, इसको जो मोमेंटम ट्रांसफर हुआ होगा वो हुआ होगा टू बाई सी, अभी अभी हमने देखा, ये आ जाएगा कितना I A T by C, और एवरेज फोर्स जो इस प्लेट को लगा होगा वो आ जाएगा total momentum transferred in time delta T, जो कि अपने को टी दिया गया है। तो ये आ गया I A T by C upon T. तो टी से टी कट जाएगा, तो वो 30 मिनट जो दे रखा है उसका कोई लेना देना नहीं है। कुल मिला के मुझे बस ये वैल्यू रखनी है। एक तो आ जाएगा 18, 18 इंटू एरिया 20, कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये सेंटीमीटर स्क्वायर में ही, और सी 3 into ten raise to power eight. कुल मिला के ये आपके पास एवरेज जो है फोर्स आ जाएगा 12 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, है ना। तो ये जो है अपने पास फाइनली इतना फोर्स इस प्लेट पे लगता हुआ महसूस। तो ये जो है कुछ कहानी है, चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है ELECTROMAGNETIC WAVE के लिए। तो भाई आप ध्यान रखो, चाहे ये रिलेशन हो, ये वेलोसिटी, ये रिलेशन, इन सब चीजों में ये सब आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ एनर्जी डेंसिटी से रिलेटेड बातें, ठीक है। तो अभी हम आ रहे हैं ELECTROMAGNETIC SPECTRUM पे। ELECTROMAGNETIC SPECTRUM मतलब इसमें अलग अलग टाइप की ELECTROMAGNETIC WAVES की हम बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला जो है वो है अपना क्या, रेडियो वेव्स। तो हम यहाँ पे अलग अलग टाइप की बात कर रहे हैं और इसमें हम क्या करते हैं, एनर्जी बढ़ाते जा रहे हैं। मतलब रेडियो वेव्स की वेवलेंथ सबसे ज्यादा है, फ्रीक्वेंसी सबसे कम है, ठीक है। तो ये बिल्कुल रटने वाली बातें आपको ध्यान रखना है। यहां पर जैसे क्या क्या दिया हुआ है कि रेडियो वेव्स कैसे प्रोड्यूस की जा रही हैं, accelerated motion of charge in conducting wires, they are used in radio and television communication, इसलिए इनको रेडियो वेव्स कहा जाता है।
They are generally in the frequency range of 500 kilohertz से 1000 मेगाहर्ट्ज, ठीक है। तो उसमें, उसमें भी अगर इनको तोड़ दिया जाए तो 530 किलोहर्ट्ज से 1710 किलोहर्ट्ज तक एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में इनका यूज किया जाता है। जैसे आजकल एफ रेडियो जो हम सुनते हैं वो एफएम सुनते हैं, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। अगर आप थोड़ा पुराने जमाने में जाओगे, आज से 20-25 साल पहले या 15-20 साल पहले, तब एएम चलता था, 15 तो नहीं 20-25 साल बोल सकते हो, तो तब एएम चलता था, है ना, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। तो उसमें जो फ्रीक्वेंसी की रेंज रहती थी उन वेव्स की वो ये रहती थी। Higher frequencies up to 54 megahertz are used for short wave bands, है ना। अब ये याद रखना है तो रखो, नहीं मत, रखना है मत रखो। टीवी वेव्स की जो रेंज रहती है वो रहती है ये। एफएम जो रेडियो की मैं बात कर रहा हूं वहां पे जो फ्रीक्वेंसी की रेंज रहती है वो रहती है ये। ऐसे ही cellular phones also uses radio waves to transmit voice communication in the ultra high frequency band, जिसको यूएचएफ भी कहा जाता है, ठीक है। तो कुल मिला के टेलीविजन, रेडियो, टेल और सेल फोन्स, इसके कम्युनिकेशन में इनका बेसिकली यूज हो रहा है। और प्रोडक्शन इसका कैसे, इनमें आपको यही ध्यान रखना है कि इसका प्रोडक्शन, डिटेक्शन और इनका यूज, ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है। मेंस में इससे सवाल पूछ सकते हैं। अगला नंबर आता है माइक्रोवेव्स का। तो माइक्रोवेव्स आपको ध्यान इससे ही रखना है कि जो हम घर में माइक्रोवेव यूज करते हैं उसमें यही रे रेस्पॉन्सिबल होती है खाने को गर्म करने के लिए, ठीक है, इसलिए उसको माइक्रोवेव कहते हैं। तो एक यूज तो ऐसे ही याद रह जाएगा। अब रेडियो से हायर फ्रीक्वेंसी के मतलब हायर एनर्जी वाली वेव है, वेवलेंथ कम होगी क्योंकि velocity is lambda into frequency, तो जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी उतनी ही कम वेवलेंथ। तो माइक्रोवेव ये शॉर्ट वेवलेंथ रेडियो वेव्स आप कह सकते हो, क्योंकि रेडियो वेव्स की वेवलेंथ को छोटा कर दोगे तो माइक्रोवेव्स हो जाएंगे। विथ फ्रीक्वेंसी इन गीगाहर्ट्ज, बढ़ गई फ्रीक्वेंसी, ठीक है। And are produced by special vacuum tubes, klystron और मैग्नेट्रॉन या गन डायोड। ये आप ध्यान रखो कि क्लिस्ट्रॉन, मैग्नेट्रॉन या गन डायोड स्पेशल टाइप की वैक्यूम ट्यूब्स होती हैं जिनमें इनका प्रोडक्शन होता है, क्योंकि डायरेक्ट सवाल पूछ लेते हैं। Due to their short wavelength they are suitable for the radar system. तो रडार सिस्टम में इनका जो है इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। एयरक्राफ्ट नेविगेशन में हो गया, ठीक है। Microwave ovens are an interesting domestic application of these waves, ठीक है। अच्छा, माइक्रोवेव अवन में क्या काम होता है कि ELECTROMAGNETIC WAVE है तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रिक फील्ड ऑसिलेट कर रहा है, तो उसकी जो ऑसिलेटिंग फ्रीक्वेंसी होती है वो जनरली <clears throat> वाटर मॉलिक्यूल को ऑसिलेट कराने के लिए जो फ्रीक्वेंसी होती है ना उससे मैच करती है। तो क्या होता है कि जब भी वो माइक्रोवेव्स पास करती है तो वाटर मॉलिक्यूल ऑसिलेट करने लग जाते हैं। कभी वो वाटर मॉलिक्यूल ऐसा घूमता है, कभी वो ऐसा घूमता है, मतलब मॉलिक्यूल्स एक तरीके से ऐसे ऐसे घूम रहे होते हैं। अब बात यह कि जहां भी मोशन होगा वहां पे हीट प्रोड्यूस होगी। तो मॉलिक्यूल जब आपस में ऐसा ऐसा घूम के रगड़ खाते हैं आ, एक दूसरे से फ्रिक्शन की वजह से, वहां प्रोड्यूस होती है हीट।
ठीक है, क्या प्रोड्यूस होती है वहां पे? हीट प्रोड्यूस होती है। तो इसलिए आपने देखा होगा कि माइक्रोवेव में जैसे आप दुकान पे गए, आपने कहा कि भैया एक जो है समोसा देना, ठीक है, मतलब हलवाई के गए, उसने बोला कि यार समोसे तो अभी गर्म नहीं, वो क्यों बोलेगा? तुम पूछोगे समोसा गर्म है कि नहीं, बोलेगा हाँ हाँ गर्म है, और वो बोल तुम्हें जो है माइक्रोवेव में समोसा ठूसेगा और तुम्हें दे। अब तुम उस समोसे को छुओगे, तुम्हें ऊपर से लगेगा अबे ये तो ठंडा पड़ा, बोलोगे यार कहाँ गर्म है, माइक्रोवेव में डाल के भी ठंडा ही समोसा दे दिया। फिर वो बोलेगा हलवाई बेटा एक बार खा के देख, समोसे के बाइट लोगे, और जैसे ही मसाला तुम्हारे जीभ पे लगेगा तो तुम्हारी जीभ ही जल जाएगी, इतना गर्म। अब तुम सोचोगे यार ये कौन सी टेक्नोलॉजी आ गई कि जो समोसा है उसको अंदर से गर्म कर दिया, बाहर से एकदम ठंडा ठंडा लग रहा है और मसाला उसका एकदम धुआं निकल रहा है, उसको तोड़ के देख रहे हैं। तो वो बात ये है, माइक्रोवेव में गर्म किया है तो माइक्रोवेव किस चीज को गर्म कर रहा है? पानी को। तो जहां जहां वाटर कंटेंट ज्यादा होगा वो वाली चीज ज्यादा गर्म होगी, कि वहीं पे मॉलिक्यूल ज्यादा। तो समोसे का जो मसाला है तो ऑब्वियसली उसमें वाटर कंटेंट बहुत ज्यादा है आउटर लेयर के कंपैरिजन में, वो तो एकदम ड्राई है, मैदे से बनी हुई एकदम ड्राई लेयर है। मसाला बहुत ज्यादा वाटर कंटेंट वाला है, इसलिए मसाला जल्दी गर्म हो जाता है और वो बाहर की लेयर कम गर्म होती है ना, और फिर अपनी जीभ जल जाती है, है ना। है, चलिए अभी हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंफ्रारेड रेडिएशन। इंफ्रारेड रेडिएशंस तो भाई ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह भी यही है, और मस्कुलर थेरेपी जो होती है, कभी अगर तुम फिजियोथेरेपिस्ट के पास गए हो, तुम तो अभी क्या गए होंगे, है ना, थोड़ी सी एज हो जाएगी तो फिर जाने लगोगे, है ना, फिर कहीं और से दर्द निकलेगा, कहीं और से दर्द निकलेगा, है कि नहीं। तो मस्कुलर <clears throat> जो पेन होते हैं उनको भी दूर करने के लिए इंफ्रारेड रेज का काम, इनको काम में लिया जाता है, क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल्स क्या है ना, इनको बहुत जल्दी एब्जॉर्ब करते हैं इंफ्रारेड रेज को। एब्जॉर्ब करेंगे तो वो हीट हो जाएंगे, है ना। तो हमारे मसल्स में भी क्या होता है भाई, वाटर कंटेंट तो हमारी बॉडी में भी है, तो इंफ्रारेड रेडिएशंस डालने से वो बॉडी जो है वो अच्छे से हीट को गेन करती है, और हीट गेन होने पर मसल्स जो है वो रिलैक्स होती है। गर्माहट मिलेगी तो क्या मिलेगा, वो रिलैक्स होंगी और जो भी मसल्स में स्ट्रेन है वो दूर हो जाएगा। तो इसके लिए इनको यूज किया जाता है। एक बार इसको पढ़ लेते हैं। Infrared rays are produced by hot bodies. तुम बोलो क्या हम भी प्रोड्यूस कर रहे हैं? जी हाँ, हम भी इंफ्रारेड रेडिएशन प्रोड्यूस करते हैं। नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे कोई भी बॉडी जो होती है वो इंफ्रारेड रेज ही बाहर निकाल रही होती है। तो जो नाइट विजन कैमरा होते हैं उनके लिए तुमने पढ़ा होगा ना, इंफ्रारेड सेंसर्स लगाए हुए हैं फॉर नाइट विजन। तो रात में देखने के लिए इंफ्रारेड रेडिएशंस वाले कैमरा ही काम में लिए जाते हैं, जो इंफ्रारेड रेडिएशंस को कैप्चर करके फिर उसको कन्वर्ट करते हैं विजिबल लाइट में और हमको एक इमेज बना के वो दिखाते हैं, ठीक है। तो हॉट बॉडीज ये जो है रेस को प्रोड्यूस करती हैं, इंफ्रारेड रेस को। This band light lies adjacent to the low frequency और long wavelength end of visible spectrum, मतलब इसके जस्ट बाद किसका नंबर आने वाला है, विजिबल रेज का। Infra infrared waves are sometimes referred as heat waves, heat waves. This is because water molecule present in most material readily absorbs infrared waves. Heat waves क्यों बोलते हैं इनको? क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल हर जगह, भाई वाटर कहीं ना कहीं तो मिल ही जाएगा, बॉडी में, पशु पक्षियों में, प्लांट्स में, है ना, वाटर कंटेंट तो रहेगा ही रहेगा वो, या एटमॉस्फेयर में, तो वो हीट को एब्जॉर्ब, सॉरी इंफ्रारेड रेज को, वेव्स को एब्जॉर्ब कर लेता है कौन, वाटर। तो after absorption their thermal motion increases, that is why they heat up and heat their surrounding. ठीक है, तो ग्रीन हाउस गैसेस <clears throat> जो हैं के लिए भी यही रेस्पॉन्सिबल है। गैसेस क्या करती हैं तरीके से वो इंफ्रारेड रेडिएशन को कैप्चर करती है, है ना। तो infrared lamps are used in physical therapy, वही मसल्स के उसके लिए। आईआर रेडिएशन मतलब infrared radiation maintains the earth warmth और average temperature through the green house effect. तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट एक बार मैं थोड़ा सा समझा देता हूं आप लोगों को कि आखिरकार है क्या। ठीक है, तो ग्रीन हाउस इफेक्ट में क्या होता है भाई, ये हो गया अपना कौन, ये हो गई हमारे अर्थ की सरफेस, ये हो गई हमारे अर्थ की सरफेस। तो सनलाइट आई, एटमॉस्फेयर के थ्रू लाइट आई, अर्थ ने उसको एब्जॉर्ब किया, अर्थ ने उसको एब्जॉर्ब किया तो अर्थ ने क्या किया, फिर एमिट भी किया रेडिएशन। अर्थ ने वो रेडिएशन, कौन सी रेडिएशन हो गई भाई? अर्थ अगर गर्म होगी तो गर्म होके जो रेडिएशन बाहर निकाल, जैसे हम भी हमारे टेम्परेचर की वजह से रेडिएशंस बाहर निकल रही है, इंफ्रारेड, अर्थ से मोस्टली इंफ्रारेड रेडिएशंस जो है वो बाहर निकली। अब ये इंफ्रारेड रेडिएशंस जो है इनको कौन एब्जॉर्ब कर लेगा? एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट जो है। अच्छा, ये वाली रेज में इतनी इंफ्रारेड नहीं थी जितना अब निकल रही है, अर्थ ने इंफ्रारेड निकाली। तो जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं वो इन रेडिएशन को क्या करेंगी, एब्जॉर्ब कर लेंगी और ये जो सराउंडिंग है इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। जैसा अगर तुम देख रहे देखते होंगे कि अगर आप पहाड़ पे जाते हो, अर्थ से आप दूर होते जाते हो, ऊंचाई पे जाते हो, तो टेम्परेचर जो है वो कम होता जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पे इंफ्रारेड रेडिएशन इतनी नहीं पहुंच पा रही है इतनी ऊंचाई पर, तो वहां पे जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं वो एब्जॉर्ब भी इतना नहीं कर पा रही।
इस वजह से टेम्परेचर अर्थ का मेंटेन या ज्यादा इन ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से। अब अगर ये ग्रीन हाउस गैसेस बहुत ज्यादा हो जाएंगी एनवायरनमेंट में तो उतना ही ज्यादा क्या होगा, ये इंफ्रारेड रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगी और टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए टेम्परेचर भाई, इतना हो कि यार थोड़ा सा आनंद आता रहे। ऐसा नहीं कि भाई साहब जैसे अभी हम राजस्थान में भाई दिन में निकल जाओ तो ऐसा लगता है कि आप किसी चूल्हे के आगे बैठे हो, इतनी आग लगती है भाई साहब। मतलब अगर आप सैंडल वैंडल पहन के निकल गए बाइक चलाने तो आपके पैरों पे ऐसा महसूस होगा कि आग का कोई मतलब आग की हवा फेंक रहा है आपके ऊपर, तो चूल्हे के अंदर आपने पैर डाल दिया, इतना गर्म लगता, खतरनाक गर्मी पड़ रही है। तो अभी हम आते हैं अगले वाली पॉइंट पर। तो average temperature of the green house effect, तो incoming visible light is absorb by, तो मैंने समझा ही दिया कि क्या हो रहा है, कार, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर वेपर ये काम कर रहे हैं। इंफ्रारेड डिटेक्टर्स, मतलब ये ग्रीन हाउस गैसेस वाली कहानी दे रखी है, तो infrared infrared detectors are used in earth satellite both for military purposes and to observe the growth of the crops. ठीक है, अब वही बात है यार, देखो सिंपल सी बात है कि थर्मल रेडिएशंस मतलब इंफ्रारेड रेडिएशंस को कैप्चर करने वाले डिटेक्टर्स जो होंगे, तो मिलिट्री पर्पसेस के लिए मान लो कहीं बॉर्डर पे घुसपैठ हो रही है <clears throat> तो वहां पर क्या होता है, वो थर्मल सेंसर्स लगे होते हैं, इंफ्रारेड इंफ्रारेड डिटेक्टर्स लगे होते हैं, जिससे कि पहचान हो पाए कि हाँ भाई उधर वो आदमी उधर से देखो कुछ मूव होता हुआ दिख रहा है, है ना। फसलों की ग्रोथ को भी इनसे नापा जा सकता है, क्योंकि पेड़ों से भी क्या होगा भाई, वहां पे भी इंफ्रारेड रेडिएशन सैटेलाइट्स के थ्रू इन दोनों चीजों का भी जो है ध्यान रखा जा सकता है। और electronic devices also emit infrared radiation, widely use the remote switches. तो आपके जो एसी टीवी रिमोट है इनमें भी इंफ्रारेड रेडिएशंस के थ्रू ही वो रिमोट एसी से या टीवी से कम्युनिकेट करता है। ठीक है, फिर बात आती है विजिबल लाइट की। तो विजिबल लाइट के काम बिना तो अपना काम चल ही नहीं सकता भाई, उसी की वजह से हम देख पा रहे हैं, है ना। तो विजिबल लाइट को डिटेक्ट करने के लिए भगवान ने हमें आंखें दी। इसका जो वेवलेंथ रेंज रहता है वो रहता है 700 से 400 नैनोमीटर के बीच में। और कोई भी सनलाइट जो आ रही है तो ये विजिबल लाइट जिस चीज पे गिरती है वो चीज हमको दिखने लग जाती है, हम लाइट को नहीं देख पाते, तो जिस पे गिर रही है वो चीज अपने को दिखने लग जाती है ना, क्योंकि लाइट उस पे गिर के हमारी आंखों में जा रही है, तब जाके वो चीज हमें विजिबल हो रही है। तो कहानी हो गई किसकी, विजिबल लाइट की। ठीक है, तो ये आप पढ़ सकते हैं, जो भी है सारी चीजें रटने वाली है, पढ़ने वाली है। फिर काम आ जाता है अल्ट्रावायलेट रेस का। तो अल्ट्रावायलेट रेस की वेवलेंथ रेंज है 400 नैनोमीटर से 0.6 नैनोमीटर। ठीक है, तो ये स्पेशल लैंप्स में प्रोड्यूस की जाती है अल्ट्रावायलेट रेस। सन जो है वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स है अल्ट्रावायलेट रेस का, और ये हमारे स्किन के लिए हानिकारक होती है, कैंसर प्रोड्यूस कर सकती है ना, स्किन कैंसर हो सकता है।
तो जो ओजोन लेयर है वो अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है, सब कहानी अपने को ध्यान रखनी है, ठीक है। तो जहाँ जहाँ ओजोन लेयर का डिप्लीशन हो रहा है उस उस जगह पर लोगों के हालत हाल बहुत ही ख़राब है, ठीक। और हमारे इंडिया में भी जो है ओजोन लेयर का जो थिकनेस है वो बहुत ही कम है ना, ऑस्ट्रेलिया में भी हाल ख़राब है। तो स्किन बर्न जो होती है वो यूवी रेस की वजह से ही। अब इसमें जो ध्यान रखना है वो क्या कि एक ऑर्डिनरी ग्लास भी जो है ना वो यूवी रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो कभी मान लो आप क्या हो कि जैसे <clears throat> एक कमरे में हो आप, तो खिड़की से धूप आ रही है ग्लास के थ्रू होते हुए, है ना, ग्लास की खिड़की है, ग्लास विंडो है, वहां से धूप आ रही है, तो आपकी स्किन जो है वो टैन नहीं होगी क्योंकि ग्लास ने majority of the ultraviolet rays को एब्जॉर्ब कर लिया होगा। आप पे धूप गिर रही है, आपको गर्मी भी महसूस होगी लेकिन स्किन टैन नहीं होगी। वहीं अगर वो ग्लास हटा दोगे तो फिर वो अल्ट्रावायलेट रेज भी गिरेंगी, तो स्किन टैनिंग वहां पर अल्ट्रावायलेट रेज। हालांकि काफी कुछ तो ओजोन ने एब्जॉर्ब कर लिया, लेकिन ओजोन भी ऐसा तो है नहीं कि पूरी की पूरी अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब कर लेगी, ऑब्वियसली नहीं, कुछ ना कुछ परसेंटेज तो हम तक पहुंचता ही है ना। तो hence one can not get tanned और सनबर्न थ्रू ग्लास विंडोज, ठीक है। वेल्डर्स जो होते हैं वो भी वो ग्लास यूज करते हैं वेल्डिंग करते वक्त, जिससे कि उनकी आंखों को नुकसान नहीं पहुंचे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट, ठीक है। प्लस और भी क्योंकि ब्राइटनेस भी बहुत ज़्यादा होती है उस लाइट की, तो इसलिए वो ग्लास भी बहुत थिक और ब्लैक होता है, इसलिए वो भी ग्लास यूज करते हैं। Due to shorter wavelengths UV radiations can be focused into a very narrow beam of high precision. तो जो लेजिक सर्जरी होती है, आंखों का जो करेक्शन होता है, आई डिफेक्ट को जो दूर किया जाता है, वो भी अल्ट्रावायलेट रेज का ही काम लिया जाता है उसमें। और आपने देखा होगा कि ये आर ओ आर ओ होते हैं तो उसमें यूवी फिल्टर बोलते हैं, है ना। तो UV lamps kill germs in water purifier, तो ये भी इसका यूज है। ओजोन लेयर वो प्रोटेक्टिव रोल प्ले कर रही है क्योंकि वो क्या करती है, वो जो है वो वहां पर अल्ट्रावायलेट को एब्जॉर्ब कर लेती है। तो ये सारी बातें आपको रटने वाली है, मतलब इसमें देखो यार कुछ ऐसा कुछ है नहीं, मतलब अब मैं क्या बताऊं, मतलब कुछ कंसेप्चुअल चीजें ऐसी कुछ है नहीं, ठीक है। फटाफट से इसको हम खत्म करते हैं, फटाफट से दो पॉइंट्स और बचे हैं। एक्सरेज पर हम आते हैं, तो एक्सरेज उससे और हायर एनर्जी की रेज क्या आ गई, एक्सरेज आ गई, हड्डी टूट जाती है तो एक्सरे का काम, एक्सरे ही हम काम में लेते हैं क्योंकि इनकी पेनिट्रेशन पावर थोड़ी और ज्यादा है, इससे भी ज्यादा पेनिट्रेशन किनका है, गामा रेज का। एक्सरे कहाँ प्रोड्यूस होती है, तो आपने पढ़ा होगा एक्सरे के प्रोडक्शन के लिए मेटल लो, हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन उस पर गिरवाओ, तो कैरेक्टरिस्टिक और कंटिन्यूअस एक्सरेज का एमिशन होता है, मॉडर्न फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा, है ना। तो एक्सरे का प्रोडक्शन कैसे होता है वो आपको पता ही। और <clears throat> की वेवलेंथ रेंज 10 नैनोमीटर से 10 की पावर माइनस फोर नैनोमीटर तक जा रही है। Common way to generate X-ray is bombard a metal target with high energy electrons, जो मैंने बताया। X-rays are used in diagnostic tool in medicine and the treatment of certain form of cancer. Gamma और एक्सरेज दोनों ही कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए यूज होती है, बिकॉज एक्सरे डैमेजेस और डिस्ट्रॉयज लिविंग टिश्यूज, ठीक है, ऑर्गेनिज्म। यहाँ पर ये चीज है, और ऑब्वियसली वो फ्रैक्चर के लिए भी इसका यूज होता ही है वो चीज।
फ्रैक्चर वाली बात तो तुम gamma rays, gamma rays radioactivity में हम पढ़ते हैं कि जब भी एक अनस्टेबल न्यूक्लियस होता है तो वो अनस्टेबल न्यूक्लियस जब स्टेबिलिटी की तरफ जाता है तो गामा रेज का एमिशन होता है। मतलब कुल मिला के एक रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल या एटम जो है या न्यूक्लियस जो है वो गामा रेज निकालेगा। तो lie in the upper frequency, ये सबसे हाईएस्ट एनर्जी वाली वेव्स हो गई, इनकी वेवलेंथ ये आ गई, इस रेंज में आ गई, ये याद रखना है आपको। Is produced in nuclear reactions, तो जो न्यूक्लियर रिएक्शंस जो रेडियो एक्टिविटी है वहां से ये प्रोड्यूस हो रही है, और also emitted by radioactive nuclei, वो बता ही दिया आपको। They are used in medicine to destroy cancer cell, तो यूवी और इन दोनों का use cancer cell, majorly gamma use की जाती है, ठीक है। आ, एक मिनट, यहाँ पर यहाँ टाइप, ये भाई आपको है ना ये याद रख लेनी, ठीक है। अब है आपकी ये टाइप ऑफ जो ELECTROMAGNETIC WAVES है उनकी वेवलेंथ रेंज, उनका प्रोडक्शन, उनका डिटेक्शन। तो अगर आपको पढ़ना है तो ये पढ़ लेना आप, पीडीएफ में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। और ये रट लेना है कि कैसे उनको प्रोड्यूस किया जाता है, कैसे उनको डिटेक्ट किया जाता है, रटने वाला काम है। अब हम जो है यहाँ पर सीधे सीधे जो है न्यूमेरिकल्स देख रहे हैं और न्यूमेरिकल्स को हम फटाफट से यहाँ सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा, तो <clears throat> हमारे पास पहला जो सवाल आ रहा है भाई, ये ट्रिपल ई ए ट्रिपल ई दो हज़ार तीन में पूछा गया। तो वेलोसिटी ऑफ वेव होता है अपने पास under root of one upon under root of mu naught epsilon naught. इसी मीडियम में जो वेलोसिटी रहेगी वो आ जाएगी अपने पास म्यू एम एप्सिलॉन, ठीक है। यहां से अपने को क्या पूछ रहा है, यहां से अपने को पूछ रहा है कि भैया इसकी वैल्यू क्या है। तो अपने को साफ साफ समझ में आ रहा है कि ये जो चीज आएगी वो आ जाएगी अपने पास सी, सी स्क्वायर मतलब metre square per second square. ये आ जाएगा अपने पास कितना, L two T minus two, ठीक है। आपको आगे आंसर वाली स्लाइड से मिल जाएंगी। अच्छा, एक बच्चे ने कहा था कि सर आंसर टिक करके लाते, भैया वो तुम्हारे लिए टिक करके लाते हैं जिससे कि तुम लोग टाइम पे देख पाओ कि सच सही कौन सा था ना। कई बार, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, प्रिंटिंग टाइपिंग एरर्स होती है, तो यार ऐसा ना हो कि कुछ गलत छप गया हो, तो इसलिए भाई सही से हम लिख आते हैं ना जो भी था। खैर, which of the following radiations has the least wavelength, सबसे लीस्ट वेवलेंथ मतलब सबसे ज्यादा एनर्जी वाली, भैया गामा रेज ही है। तो इस सवाल को देखते हैं। इस सवाल में अपने को क्या दिया गया है, सवाल में अपने को दिया गया है कि a magnetic field in travelling electromagnetic wave has a peak value, कितना, तो मैग्नेटिक है ना, हाँ मैग्नेटिक फील्ड की पीक वैल्यू है 20 नैनो टेस्ला।
बोला peak value of electric field, कितना रद्दी सवाल है, ये आता है अपने पास सी बी नॉट के इक्वल, ये आ जाएगा three into ten raise the power eight into twenty into power minus nine, ये हमारे पास आ जाएगा कितना सिक्स। ठीक है, चलिए तो बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं इस सवाल की। क्या बोल रहा है, स्टेटमेंट ऑन स्टेटमेंट का सवाल है, JEE Main में पूछा गया है। तो यहाँ क्या बोला है कि out of radio waves and microwaves the radio waves undergoes more diffraction. Diffraction कब होता है? डिफ्रैक्शन होता है जब वो लाइट बेंड हो जाती है, किसी ऑब्स्टेकल से टकराती है, किसी होल से पास करती है तो। और डिफ्रैक्शन उतना ही अच्छा होता है जितना वेवलेंथ का जो ऑर्डर है वो उस ऑब्स्टेकल के साइज के ऑर्डर का ही हो, दोनों मैच करते हुए से। ये ऑब्स्टेकल भी मीटर में है तो वेवलेंथ भी मीटर की हो, है ना। तो जितना ज्यादा उसके अप्रोच, अप्रोच करेगा उसके साइज को, वो उसके क्लोज होगा, उतना ही अच्छा डिफ्रैक्शन आपको देखने को मिलेगा। अब जनरली जो ऑब्जेक्ट्स अपने को देखने को मिलते हैं वो मैक्रोस्कोपिक हैं, बड़े ऑब्जेक्ट्स हैं, तो जिसकी, जिस वेव की वेवलेंथ बड़ी होगी उसका डिफ्रैक्शन भी अच्छा होगा। तो यहां पर अपने को पता है साहब कि रेडियो वेव्स की वेवलेंथ माइक्रोवेव से बड़ी है, इसलिए रेडियो वेव्स का डिफ्रैक्शन अच्छा होना चाहिए, तो ये ट्रू है। वेवलेंथ बड़ी तो डिफ्रैक्शन अच्छा है, स्टेटमेंट ट्रू देख लेते हैं। Radio waves have greater frequency, तो गलत। रेडियो वेव्स की वेवलेंथ बड़ी है तो फ्रीक्वेंसी कम होगी, तो ये हो जाएगा फॉल्स। क्या आ गया आपका first statement true and second statement is false. अगला बोल रहा है during the propagation of electromagnetic wave in a medium electrical energy density is double of magnetic. भाई इलेक्ट्रिकल एनर्जी डेंसिटी और मैग्नेटिक एनर्जी डेंसिटी तो दोनों इक्वल होंगी, चाहे वैक्यूम में बात कर लो या किसी मीडियम में। तो थ्री ऑप्शन इसका आ जाएगा। 2014 में पूछा गया सवाल। अच्छा जी, तो यहाँ पर क्या पूछा गया है इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे ये इसके यूजेस की बात हो रही है, तो infrared to treat muscular strain, तो ये तो इसी से मैच कर जाएगा। रेडियो वेव्स फॉर ब्रॉडकास्टिंग, है ना, TV, mobile, radio, radio waves का काम ही है। एक्सरे फॉर, ये तो सीधे सीधे ही मैच कर रहा है, और अल्ट्रावायलेट इधर, तो इसको तो मैच करने की जरूरत ही नहीं थी, आमने सामने वाले ही मैच कर जा रहे हैं। तो ए का वन टू थ्री फोर जो आ रहा हो, तो चौथा option is the correct answer. Again बहुत ही आसान सवाल। फिर इसके बाद जो अगला सवाल दिया गया है वो अपने को बोल रहा है electromagnetic wave ऑफ फ्रीक्वेंसी, तो इस electromagnetic wave की अपने को फ्रीक्वेंसी दे रखी है जो कि है टेन की पावर फोर्टी। जेड डायरेक्शन के अलोंग प्रोपोगेट कर रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड है अपना फोर वोल्ट पर मीटर, एप्सिलॉन नॉट परमिटिविटी जो है वो अपने को दे रखी है, मतलब वैक्यूम की बात हो रही है। Then the average energy density, तो एनर्जी डेंसिटी जो आएगी इलेक्ट्रिक फील्ड वाली, ये इंपॉर्टेंट है। टोटल एनर्जी डेंसिटी होती तो हाफ एप्सिलॉन नॉट की स्क्वायर लिख देता, लेकिन हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी डेंसिटी बोली गई है तो half epsilon naught E naught का स्क्वायर आ जाएगा, तो ये सॉरी हाफ की जगह one by four epsilon naught E naught का स्क्वायर आ जाएगा।
तो हम यहाँ पर ये लिख देंगे, अब फोर इंटू एट पॉइंट एट तो eight four thirty two, three thirty five point two into ten की power minus twelve, second option यहाँ पे मैच कर जाएगा। और फिर ये लास्ट सवाल है ना, तो इसी टाइप के सवाल रहते हैं, तो आप एक बार और देख लेना कुछ सवालों को। तो यहाँ आपको क्या बोला है, E M wave from air enters a medium electric field, तो एयर में इलेक्ट्रिक फील्ड की पीक वैल्यू ये दे रखी और किसी मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ये दे रखी है, और अपने को पता है साफ साफ कि electric field in medium is equals to electric field in vacuum upon dielectric constant of that medium ना। ये जो वैल्यू है ये अपने को दे रखी है ई नॉट टू, और ये जो वैल्यू है वैक्यूम में वो दे रखी है ई नॉट वन, और ये चीज। अब हमें और क्या दिया गया है, इधर से अगर मैं देखूंगा तो ये two pi F by C, तो ओमेगा जो होता है अपना, ये तो वेलोसिटी, ये एयर में है तो वेलोसिटी आएगी आएगी जेड डायरेक्शन में वो ट्रेवल कर रहा है, तो फ्रीक्वेंसी जो है एयर में, या सीधे बोल देता हूं वेलोसिटी जो है वेव की इन एयर, ये आपके पास सी आ रही है। और जब आप यहां से देखोगे तो के एक्स, एक्स की जगह जेड ने ले ली तो ये टू के, आपको ये समझना होगा मीडियम के अंदर जो के आता है वो आता है अपना टू पाई बाय लैम्डा, और वो हमें कितना दिया गया है, वो दिया गया है टू टाइम्स ऑफ, या ओमेगा बाय we से निकाल लेते हैं, वेलोसिटी का रेशियो मिल। मीडियम के अंदर K is omega upon velocity, omega change नहीं होता, और ये वैल्यू हमें दे रखी है कितनी, टू के। के जो है वो क्या बोला गया, K is the wave number in air, ये चीज आ जाएगी। तो ओमेगा से ओमेगा कट रहा है, तो यहां से मुझे पता लग गया velocity in medium is C by two, इसका मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो हमें मिल रहा है वो मिल रहा है टू। ठीक है, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की चलिए, या इसी से आगे बात कर लेते हैं, इसी को आगे बढ़ाते हैं। तो वेलोसिटी, अब इसको अगर आप लिखोगे तो आप लिखोगे म्यू एम एप्सिलॉन एम, तो आप लिखोगे नॉट एप्सिलॉन नॉट और ये two. Medium is non magnetic, non magnetic मतलब म्यू नॉट और म्यू एम दोनों बराबर होंगे, तो आप इससे काट सकते हो क्योंकि वो नॉन मैग्नेटिक। तो यहां से हमें क्या पता लग रहा है, हमें पता लग रहा है E naught by epsilon M is one by four, या अगर मैं ढंग से बात करूं तो one by epsilon R is, हमसे पूछ रहा है epsilon R one by epsilon R two की वैल्यू। एप्सिलॉन आर वन क्या है, epsilon R one is the relative permittivity of air. अच्छा जी, तो रिलेटिव परमिटिविटी ऑफ एयर तो वन होती है, ये कुल मिला के एप्सिलॉन आर वन और epsilon, epsilon R one is one and epsilon R two is epsilon R, इसकी वैल्यू आ रही है वन बाय फोर।
ये फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। भाई अपने को जो बात समझ में आ रही है वो क्या है कि देखो एप्सिलॉन आर वन ये होता है वन और एप्सिलॉन आर टू ये हमने एप्सिलॉन आर निकाला ही हुआ है, इनका ratio is one upon epsilon R, वो मैंने निकाला वन बाय फोर, तो अपना जो है ए ऑप्शन हो जाएगा। तो कुल मिला के आपका ये आज का टॉपिक होता है खत्म। तो इसमें बहुत ही बेसिक से सवाल पूछे जाते हैं और बहुत ही बेसिक सी थियरी है। कुल मिला के displacement current, uses of electromagnetic waves, उनका प्रोडक्शन, डिटेक्शन और यूज, और थोड़े से कुछ फॉर्मूलेज, ये आपको ध्यान रखने और ये चैप्टर जो है आपका हो जाता है समाप्त। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today session. Next class, तब तक के लिए बाय।